अरे छोड़ा हूँ कल के बतिया, कल के बतिया पुरानी अरे शाम, तुम्हारी फसल तो बहुती अच्छी लग रही है, वहां मेरी फसल ना जाने पीली पढ़ कर सूख रही है ऐसे कैसे लखन भाईया, जरा मुझे दिखाओ लखन भाईया, देखके मालूम होता है कि आपके गन्ने में लाल सडन रोग लग गया है यह तुमने कैसे पैचाना? लाल सडन रोग पैचानने के लिए सबसे पहले तीसरी चौथी पतियां देखें लाल दब्बे जैसे कुछ दिखाई दे रहे? यह लाल सडन रोग के प्रथम लक्षन है फरंदू इन लाल धब्बों की और भी वज़ा हो सकती है इससे सुनिश्चित कर सकते हैं पतियों को पीछे की तरफ से देखके यह पूरे रंग के रुद्राक्ष माला जैसा दिखाई देगा इससे मालूम हो जाता है कि गन्ने में लाल सडन रोग हो चुका है इससे और सुनिश्चित करने के लिए गन्ने को फाल कर देखे तब इसमें सफेद और लाल दोनों रंग के धब्बे दिखाई देंगे और सिर्की की बद्बु आईगे अच्छा तभी मेरे सारे गन्ने सूग गए है आँ ये बड़ा ही खतरनाग रोग है परन्तु ये हुआ कैसे ये रोग रोग ग्रसित गन्ने को बीज में इस्तमाल करने से बीज और भूमी को फपूंदी नाशक दवाय अथवा ट्राइकोडर्मा से सोधन ना करने से होता है और रोग ग्रसित खेट से अगर पानी भैकर स्वस्थ खेट में पहुँच जाए तो स्वस्थ गन्ने भी रोग ग्रस्थ हो जाते हैं इस रोग के लक्षन चून माह में दिखना प्रारम हो जाते हैं जिसको प्रारंबिक संक्रमन कहते हैं और परसाथ के दिनों में द्वितियक संक्रमन होता है जिससे पूरा खेती सूख जाता है ये ठीक कहा तुमने अब इसे नियंतरण में लाने के लिए कोई तरकी बताओ सबसे पहले रोग ग्रसित गन्ने के थान को खाड़ देना चाहिए और चला कर नश्ट कर देना चाहिए उखाले गए इस थान की मिट्टी में 10-15 ग्राम ब्लीचिंग पावडर डाल के अच्छी तरह ठकके और शेश स्वस्थ गन्ने के थानों पर थियोफैनेट मिथायल नाम की दवा का स्प्रे करें ताकि रोग और ना फैले और फंगस को नियंत्रित करने के लिए मिट्टी का अपचार करना भी ज़रूरी है इसके लिए जमीन में ट्राइकोडर्माहजैनियम नाम का एक अंटी फंगल बायोजिन डालेंगे अगर किसी खेत में लाल सडन लोग के लक्षन मिलते हैं तो इस खेत की मेड बंदी करना बहुत ज़रूरी है जिससे की ये रोग अन्यस्वस्थ खेतों में ना फैल पाए हाँ हाँ मैं जल्दी ही तुमारी कई हुई बातों का पालन करूंगा तब ही मेरे खेत बच पाएंगे जी जल्दी करें लाल सडन लोग को ठीक तरह से पैचानना और उसका नियंतरन करना बड़ा ही मैं तुपून है ये हमें बाकी किसानों को भी बताना चाहिए ताकि उनकी फसल भी इस बीमारी से सुरक्षित रहेगी